Hello students, this is Vinay और आप देख रहे हैं PiFi Learning. लास्ट लेक्चर के अंदर आपने पढ़ा था कि, अ, डॉट हम क्यों प्लेस करते हैं, ठीक है। अब हम इसी को आपका इसी डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं और अब आपका पढ़ेंगे dot polarity. So next topic is dot polarity. Dot polarity, ठीक है। Dot Polarity का आपका कंसेप्ट पढ़ते हैं, क्या होता है आपका। तो Dot Polarity का मतलब आपका क्या होता है, डॉट का मतलब होता है सेम पोलैरिटी। तो यहाँ पे आपका लिखेंगे dot means, dot means same polarity. Dot का मतलब क्या होता है, सेम पोलैरिटी। जैसे आपने इससे पहले क्या पढ़ा, ट्रांसफार्मर की कॉइल्स के बारे में पढ़ा था और वहाँ पे आपने देखा था कि अगर आपकी कॉइल्स रिवर्स डायरेक्शन में आपकी वाउंड की जाए, यानी कि अगर पहले क्लॉकवाइज है और फिर उसको एंटी क्लॉकवाइज कर दिया जाए, तो आपका जो म्यूचुअल फ्लक्स है वो आपका क्या हो जाता है, नेगेटिव डायरेक्शन में आ जाता है, यानी कि आपका एल, अ, इक्विवेलेंट के अंदर माइनस का एम आपका आ जाता है, ठीक है, माइनस का टू एम या माइनस का, अ, कुछ भी है, तो नेगेटिव के अंदर आपका एम आने का मतलब आपका क्या हुआ कि दोनों की जो डायरेक्शन है वो आपकी क्या है, रिवर्स है। और वैसे हमें देख, देखने के बाद में कभी कभी पता नहीं चलता कि भाई आपकी, अ, जो वाइंडिंग है वो आपकी एंटी क्लॉकवाइज है या फिर क्लॉकवाइज है, तो उससे बचने के लिए हम क्या लगा देते हैं, आपका डॉट लगा देते हैं। तो डॉट का मतलब आपका क्या होता है, सेम पोलैरिटी। तो देखो कैसे यहाँ पे आपके डिफरेंट केस लेते हैं, उसके बाद में आपका, अ, इसको एनालिसिस करेंगे। तो पहले आपका केस लेते हैं, फर्स्ट केस। फर्स्ट केस के अंदर आपका मान लीजिए आपने लिया इस तरीके से, भाई एक आपका कॉइल ये है, फर्स्ट कॉइल आपकी ये है और दूसरी कॉइल आपकी ऐसे है, ठीक है। ये आपकी दो कॉइल्स हैं और इन दोनों कॉइल्स के अंदर आपने क्या किया हुआ है, यहाँ पे डॉट का मार्क लगाया हुआ है। एक डॉट आपका यहाँ पे है और एक डॉट आपका यहाँ पे है, ठीक है। इन दोनों के बीच में आपका क्या है, यहाँ पे आपका एम है, इन दोनों के बीच में कुछ म्यूचुअल इंडक्टेंस है। इसका मतलब एम रिप्रेजेंट करने का मतलब ये हुआ कि इसकी जो फ्लक्स है आपकी, ये जो आपकी L one coil flux produce करेगा, यही आपकी सेकंड के साथ में भी लिंक हो रही है, ठीक है। इसका मतलब आपका ये हुआ। तो यहाँ पे जब भी आपकी इस तरीके की कंडीशन आएगी, जब आपका करंट क्या करेगा, एंटर करेगा, तो यहाँ से आपका लिखेंगे when, when current, when current enter, या तो करंट एंटर करे या फिर लीव करे, when current enter या फिर leave from dot, from dot, dot से आपका क्या करता है, करंट या तो एंटर करेगा या फिर आपका लीव करेगा। डॉट का मतलब आपका क्या हुआ, ये जो आपका रिप्रेजेंट किया हुआ है डॉट का मार्क यहाँ पे इस तरीके से, तो या तो इसे एंटर करे या फिर इसे लीव करे, दोनों ही केस में आपका एल इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, this is equal to L one plus L two plus two M. यानी कि एक केस तो आपका ये बनता है जब आपका करंट यहाँ से एंटर कर रहा है, ठीक है, जब करंट आपका कहाँ से एंटर कर रहा है, यहाँ से। फर्स्ट केस आपका ये वाला है और दूसरा केस इसी के अंदर आपका क्या कह सकते हैं, या फिर ये एल इक्विवेलेंट आपका कब आएगा, जब आपका ये वाला केस हो, यानी कि जब कॉइल आपकी इस तरीके से प्लेस्ड की जाए।
इस तरीके से देखो, यहाँ पे ये आपकी L1 और ये आपकी क्या हो गई L2, लेकिन इस बार डॉट के मार्क को चेंज कर दिया गया है, यानी कि करंट आपका यहीं से आपका एंटर करेगा, लेकिन जो आपका डॉट है वो आपका यहाँ पे प्लेस किया गया है। एक इस पॉइंट पे डॉट प्लेस्ड है और एक इस पॉइंट पे आपका डॉट प्लेस्ड है, और इन दोनों दोनों के बीच में आपका क्या है, कुछ म्यूचुअल इंडक्टेंस है, ठीक है। तो इस केस में भी आपका एल इक्विवेलेंट क्या होगा, L one plus L two plus two M, ठीक है, L one plus L two plus two M, इस तरीके से आपका क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। इसका एक्सप्लेनेशन भी देखेंगे हम कैसे आता है आपका प्लस टू एम आपका क्यों आता है, ये हम अभी देखने वाले हैं। पहले इन सभी केसेस को एक एक करके आपका स्टडी कर लेते हैं, फिर उसके बाद में आपका क्या होगा, अगर आपका इस तरीके से आ जाए, देखो इस तरीके से अगर आपका हो केस, और क्या बन सकता है इसमें, ये आपकी L1 coil है और ये आपकी क्या है L2 coil है, this is L1 coil, this is L2 coil, ठीक है। तो अगर आपका यहां से करंट एंटर कर रहा है, लेकिन इस बार आपका क्या है, डॉट आपका कुछ इस तरीके से है, यहां पे आपका डॉट है और यहां पे आपका डॉट है। भाई ये आपका जो डॉट है ये आपका जहां पे करंट एग्जिट कर रहा है वहां पे है, और ये वाला जो डॉट कहां पे है, जहां पे करंट आपका एंटर कर रहा है, ठीक है। और इन दोनों के बीच में कुछ म्यूचुअल इंडक्टेंस भी है। तो इसका मतलब यहां पे आपका जो एल इक्विवेलेंट आपका आएगा वहां पे आपका माइनस का सिंबल आ जाएगा, ठीक है। तो यहां से हम लिखेंगे when, when current, जब करंट आपका क्या करता है, when current enters from one dot, एक डॉट से तो आपका एंटर कर जाए, and leaves, and leaves from, from other dot, और लीव करे दूसरे डॉट से, फ्रॉम अदर डॉट, ठीक है। तब आपका एल इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, L equivalent it is equal to L one plus L two minus का टू एम, ठीक है। माइनस का आपका क्या आ जाता है वहां पे, टू एम आपका आ जाता है। तो एक आपकी कंडीशन हो गई ये वाली। दूसरी आपकी कंडीशन क्या होगी, एक तो ये वाली कंडीशन है, दूसरी आपकी कंडीशन क्या हो सकती है, और केस आपका क्या बन सकता है, एक केस आपका ये भी हो सकता है। यहाँ पे जब करंट एंटर और लीव करेगा तो पहले वाले कॉइल्स के अंदर आप, पहले वाले कॉइल के अंदर आपने क्या किया हुआ है, यहां से आपका एग्जिट कर, एग्जिट पे डॉट है, तो इस बार आपका एंट्री पे डॉट ले सकते हैं, यानी कि एक डॉट तो आपने यहां पे ले लिया है, यहां पे जहां से करंट आपका एंटर करेगा, और दूसरा जो डॉट है उसको आपने यहां पे ले लिया है, ठीक है। तो इस केस में आपका क्या हो जाएगा, यहां पे आपका कुछ म्यूचुअल इंडक्टेंस है, इन दोनों के बीच में है, इन दोनों के बीच में आपका कुछ म्यूचुअल इंडक्टेंस है, तब उस केस में भी आपका क्या हो जाएगा, L one plus L two minus two M, ठीक है। इस केस में भी माइनस का टू एम और इस केस में भी माइनस का टू एम। तो या तो आपका करंट एक डॉट से आपका एंटर करे या फिर एक डॉट से आपका एग्जिट करे, उस केस में आपका ये होगा। और अगर दोनों डॉट से आपका क्या कर रहा है, एंटर कर रहा है, या फिर दोनों डॉट से आपका एग्जिट ले रहा है, तब दोनों केस में आपका क्या हो जाएगा, प्लस का टू एम आपका आ जाएगा, ठीक है। तो ये तो थे आपके सिंपल केस, ठीक है। अब हम ट्रांसफॉर्मर की कॉइल्स के केस में भी देख लेते हैं। तो ट्रांसफॉर्मर कॉइल्स के केस की अगर हम बात करें तो वहां पे आपका क्या होगा, देखो ये है मान लीजिए आपका ट्रांसफार्मर भाई, यहाँ से आपका ट्रांसफार्मर है, आ, ये ट्रांसफार्मर की कॉइल्स हैं, ठीक है, और आपने क्या किया हुआ है, ये आपका पहला केस है। इस केस के अंदर आपका मान लीजिए करंट आपका आ रहा है इस डायरेक्शन से, this is the direction of current I one and this is the direction of current I two. तो डॉट अगर आपका इस पॉइंट्स पे है, इस पॉइंट्स पे है, यहाँ पे आपका एम है, तो इस केस में आपका क्या हो जाएगा, प्लस का एम। दोनों डॉट से आपका करंट क्या कर रहा है, एंट्री ले रहा है, तो जहाँ से एंट्री लेगा वहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, प्लस का एम। और अगर आपका, या फिर इस केस को हम ऐसे भी बता सकते हैं, इसी केस को भाई यहाँ से आपका करंट क्या कर रहा है, यहाँ से आपका करंट एंट्री ले रहा है, this is current I one, और दूसरा केस आपका है ये वाला, यहाँ से आपका डॉट क्या ले रहा है, सॉरी यहाँ से आपका करंट आ रहा है आई टू। तो इस केस के अंदर आपका क्या होगा, यहाँ पे आपका क्या है, इस केस में है यहाँ पे एम, तो इस केस में भी आपका क्या रहेगा भाई, यहाँ पे भी आपका प्लस का एम आ जाएगा, ठीक है। दोनों केस में आपका प्लस का एम, जहाँ से आपका एंट्री करेगा वहाँ पे आपका क्या होगा, दोनों से अगर आपका एंट्री कर रहा है तो प्लस का एम, और अगर दोनों से एग्जिट कर रहा है तब भी आपका क्या रहेगा, प्लस का एम। या फिर हम इस केस को ऐसे बनाएँ, अगर आपने इस केस को कर दिया ऐसे, ठीक है भाई, पहला डॉट आपने दिखा दिया आपका कहाँ पे, जहाँ से आपका एंट्री ले रहा है, और दूसरा डॉट आपने दिखा दिया जहाँ से आपका एग्जिट ले रहा है, यानी कि इस तरीके से ये डॉट आपका एंट्री कर रहा है और यहाँ से आपका क्या है, this is current I two, लेकिन इस बार डॉट आपका यहाँ पे है, तो इस केस में आपका क्या हो जाएगा, this is M, ठीक है। तो इस केस में आपका क्या होगा, एम नेगेटिव होगा, ठीक है, क्योंकि पहले डॉट से आपका करंट एंट्री लेते हुए आ रहा है और दूसरे डॉट आपका कहाँ पे है, जहाँ पे आपका एग्जिट पॉइंट है, वहाँ पे आपने डॉट को रिप्रेजेंट किया हुआ है। या फिर आप एक केस ये भी पॉसिबल है भाई, आपने कर दिया है इसको ऐसे, ठीक है, यहाँ से आपका करंट है I one और आपने यहाँ से दूसरी कोयल आपका बताया और इस कोयल का करंट आपने बताया कितना है, आई टू है। तो इस केस के अंदर आपका क्या आएगा, अगर आप सॉरी आई टू को हम इस बार क्या करते हैं, दूसरी डायरेक्शन से एंटर कराते हैं भाई, यहाँ से एंटर नहीं करा रहे हम, करंट को एंटर करा रहे हैं यहाँ से आई टू, ठीक है। और इस केस के अंदर आपका क्या है, यहाँ पे डॉट है और यहाँ पे डॉट है और यहाँ पे एम है, ठीक है। तो देखो पहले डॉट से करंट क्या कर रहा है, एंट्री ले रहा है, और दूसरे डॉट से जहाँ पे दूसरा डॉट है वहाँ पे करंट आपका क्या कर रहा है, एग्जिट कर रहा है, तो इस केस में आपका क्या आएगा, माइनस का एम, ठीक है। तो इसका मतलब आपका जो म्यूचुअल फ्लक्स है वो आपका नेगेटिव डायरेक्शन में है, यहाँ पे, यहाँ पे भी आपका किस डायरेक्शन में हो जाएगा, अपोजिट डायरेक्शन में, यानी कि आ, आ, दोनों आपके अपोजिट डायरेक्शन में five one two and five two one. इस केस में आपके क्या है, दोनों सेम डायरेक्शन में रहेंगे। इस केस में भी आपके किस डायरेक्शन में रहेंगे, दोनों सेम डायरेक्शन में रहेंगे। तो ये ट्रांसफार्मर के कुछ केस थे। अब हम इन केसेस को डिटेल के अंदर आपका स्टडी करते हैं, यानी कि ये तो था जो मैंने अभी आपको बताया, ये तो था आपका किस पॉइंट ऑफ व्यू से, ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूं कन्वेंशनल पॉइंट ऑफ व्यू से, और ये आपका प्रूफ करके बताएँगे कि यहाँ पे आपका क्यों प्लस टू एम आता है और यहाँ पे क्यों माइनस टू एम आता है। तो इन सभी केसेस को हम अब एक एक करके आपका एनालिसिस करते हैं। सबसे पहले आपका केस लेते हैं जब आपकी डॉट इस तरीके से हो, ये आपकी कॉइल्स हो गई, इनका इंडक्टेंस मान लीजिए L1 है, इसका इंडक्टेंस मान लीजिए L2 है, ठीक है। और डॉट आपने प्लेस किए हुए हैं इस तरीके से कि भाई यहाँ से तो आपका करंट एंटर कर रहा है और यहाँ पे आपके डॉट प्लेस्ड है, यानी कि जो आपने पहला केस लिया था वो वाला आपका केस लिया है यहाँ पे, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपका देखो इस केस में आपका म्यूचुअल इंडक्टेंस कुछ इस तरीके से है। इसको सोल्व करने के लिए हम क्या करते हैं, इसको अलग-अलग एज्यूम करते हैं। इसको आपने अलग से एज्यूम किया और इसको आपने अलग से एज्यूम कर लिया, दोनों आपके मान लीजिए आपने अलग-अलग ले लिए हैं। तो पहले केस में जब आपने इसको अलग लिया तो आपका क्या हो जाएगा, कंसिडर ओनली कॉइल फर्स्ट, ये आपकी कॉइल फर्स्ट है, this is coil first, ठीक है, ये कॉइल फर्स्ट है और ये है आपकी कॉइल सेकंड, ठीक है, दोनों कॉइल आपकी अलग-अलग हैं। तो देखो सबसे पहले हम कंसिडर करते हैं कॉइल फर्स्ट को, तो यहाँ से consider, consider coil, coil first only, सिर्फ आपकी पहली कॉइल को ही हम कंसीडर करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो पहली कॉइल को जब आप कंसीडर करोगे तो यहाँ पे आपका क्या है, देखो फर्स्ट कॉइल के केस में इस तरीके से है वही है, यहाँ पे आपका डॉट प्लेस्ड है और यहाँ से आपका करंट एंटर कर रहा है। तो पहली कॉइल को जब हम कंसीडर करेंगे तो यहाँ पे आपका करंट मान लेंगे I1, और क्योंकि हमें पता है I1 it is equal to I2 it is equal to क्या रखेंगे, I आपका रखेंगे, और ये तीनों करंट आपके बराबर हैं ये हमें पता है, बट इनको जब तक हम इनको सोल्व करते रहेंगे तब तक इसकी value I1 I2 put करेंगे, और लास्ट में जब हम एक सर्किट आपका बनाएँगे, यानी कि जब हम इसका इलेक्ट्रिकल इक्विवेलेंट देखेंगे, तब उस टाइम पे हम I1 I2 की जगह पर क्या प्लेस करेंगे, I को पुट कर देंगे। तो यहाँ से जब आपका करंट I1 enter करेगा, इसका इंडक्टेंस है आपका L1। तो देखो जब भी आपका करंट एंटर करता है वहाँ पे आपका आता है प्लस, तो यहाँ पे आपका लगाएँगे भाई प्लस, और यहाँ पे आपका लगाएँगे क्या, माइनस, ठीक है। यहाँ पे आपका प्लस और यहाँ पे आपका क्या लगाएँगे, माइनस, ठीक है। अब देखो डॉट के ऊपर आपका क्या आया है, डॉट के ऊपर आपका आया है प्लस, डॉट के ऊपर आपका क्या आ गया है, डॉट के ऊपर आपका आ गया प्लस। तो इसका मतलब अब हम सेकंड कॉइल लेते हैं, लेकिन सेकंड कॉइल का करंट नहीं लेंगे, सिर्फ सेकंड कॉइल लेंगे, ठीक है, क्योंकि हमें क्या देखना है, इसकी वजह से इसके अंदर फ्लक्स का क्या इफेक्ट पड़ता है। तो देखो यहाँ पे आपका कहाँ पे डॉट है, यहाँ पे डॉट है, इस डॉट के ऊपर आपका क्या था, प्लस, तो इस डॉट के ऊपर भी क्या रहेगा, प्लस आपका रहेगा, ठीक है। ध्यान रहे पहले आपने सिर्फ इसको कंसीडर किया, ठीक है, यहाँ पे आपने देखा कि जहाँ से करंट एंटर करता है वहाँ पे हम लगाते हैं प्लस, और जहाँ से करंट लीव करता है वहाँ पे हम देते हैं माइनस का साइन, ठीक है। सिमिलरली अब हम सेकंड कॉइल को लेके आएँगे, सेकंड कॉइल को हम देखेंगे तो यहाँ पे डॉट आपको नजर आया, सेकंड कॉइल के अंदर यहाँ पे डॉट है, तो यहाँ पे आपने डॉट लगाया। अब क्योंकि पहले वाले डॉट के ऊपर प्लस है और डॉट का मतलब क्या होता है, सेम पोलैरिटी, तो इस डॉट के ऊपर भी क्या रहेगा, प्लस रहेगा, ठीक है भाई। इसके ऊपर आपका क्या है, प्लस है, इस वजह से यहाँ पे आपका क्या आ गया है, प्लस, तो यहाँ पे प्लस रहेगा तो ऑब्वियसली यहाँ पे आपका क्या रहेगा, माइनस आपका आएगा, ठीक है। तो यहाँ से ये आपका क्या दे देगा, माइनस का आपका सिंबल दे देगा।
अब <coughs> इस डॉट को हम यहाँ से रिप्लेस करेंगे अगले वाले केस में, और इसकी जगह आपका क्या लगाएँगे, इसकी जगह हम इस तरीके से पुट कर देंगे। ये आपका इंडक्टेंस हो गया L2, और यहाँ पे हम एक लगाते हैं भाई डिपेंडेंट, डिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स, ठीक है। और डिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स की जो पोलैरिटी होगी वो इस तरीके से होगी भाई, यहाँ से आपका प्लस और माइनस है तो यहाँ पे भी आपका क्या आ जाएगा, प्लस और माइनस। और इसको हम कैसे लिखेंगे, क्योंकि इन दोनों के बीच में म्यूचुअल इंडक्टेंस दिया हुआ एम, तो इसको हम लिखेंगे एम, और यहाँ पे आपका क्या है डी, और ये किसकी वजह से, करंट फर्स्ट की वजह से है, तो इसको लिखेंगे D I one by D T, ठीक है। तो ये आपका इक्विवेलेंट हो जाएगा किसका, इस कोयल की वजह से, फर्स्ट कोयल की वजह से, ठीक है। फर्स्ट कोयल की वजह से सेकंड के ऊपर क्या इफेक्ट आया, यानी कि सेकंड के अंदर क्या इंड्यूस्ड वोल्टेज आई, वो आपने यहाँ पे लगा दी है ये वाली आपकी। तो ये हो गया आपका पहले की वजह से। अब हम कंसीडर करते हैं सेकंड कोयल, ये तो आपकी हो गई भाई कौन सी कोयल, फर्स्ट कोयल, ठीक है। अब हम कंसीडर करेंगे यहाँ पे second coil. Now consider, now consider, consider second coil only. अब हम सिर्फ सेकंड कोयल को आपका कंसीडर करेंगे। तो सेकंड कोयल के ऊपर आपका क्या है, अब देखो सेकंड कोयल के अंदर आपका करंट मान लीजिए कौन सा है, so this current is I two, जैसे आपने यहाँ पे I one assume किया, इस तरीके से यहाँ पे हम एज्यूम करेंगे क्या, आई टू आपका करंट। तो यहाँ पे आई टू है आपका और यहाँ पे आपका डॉट है। तो जहाँ पे भी आपका करंट एंटर करता है, एंटर करते ही उसी डॉट के ऊपर आपका क्या रहेगा, प्लस आपका आएगा। तो यहाँ पे आपका आ जाएगा भाई क्या, प्लस। यहाँ पे आपका क्या आएगा, डॉट के ऊपर प्लस, और जहाँ से करंट आपका लीव करेगा वहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, माइनस, ठीक है। ये तो आपका हो गया सेकंड कोयल के अंदर। ये कौन सी कोयल है भाई, ये सेकंड कोयल है, ठीक है। और ये आपकी कौन सी कोयल थी, फर्स्ट वाली कोयल, ठीक है। और यहाँ से अब इसकी वजह से आपका पहली वाली पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है, वो देखना आपको। तो वहाँ से अब हम बनाएँगे आपका फर्स्ट कोयल। तो फर्स्ट कोयल आपकी कौन सी होगी भाई, फर्स्ट कोयल। देखो ये जब सिर्फ कंसिडर करते हैं तो इस डायग्राम से लेंगे, और जब हम इसको कंसिडर करेंगे तब भी इस डायग्राम से लेंगे, और जब आपको पहली कोयल बनानी है तब भी इस डायग्राम से लेंगे। इससे आपका कोई लेना देना नहीं है, ये अलग है आपका और ये अलग है आपका, ठीक है। तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, कोयल सेकंड आपने ली, ठीक है। कोयल सेकंड के ऊपर आपने देखा डॉट कहाँ पे है, डॉट के ऊपर आपने बताया भाई पॉजिटिव सिंबल आ रहा है आपका। तो अब हम लेंगे आपका फर्स्ट कोयल। तो फर्स्ट कोयल आपने यहाँ पे बनाई और फर्स्ट कोयल के अंदर आपने क्या दिया, यहाँ पे आपका डॉट दे दिया, ठीक है। डॉट के ऊपर अब देखो इस डॉट के ऊपर क्योंकि प्लस है तो इसका मतलब डॉट का मतलब क्या लिखा हुआ मैंने, सेम पोलैरिटी। तो यहाँ पे इस डॉट के ऊपर भी आपका क्या आ जाएगा, प्लस का सिंबल आ जाएगा, और इस डॉट के ऊपर अगर आपका प्लस रहेगा तो यहाँ पे आपका क्या आएगा, माइनस, ठीक है। यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, प्लस, ठीक है। इस डॉट पे भी आपका क्या रहेगा भाई, प्लस आपका रहेगा। तो इसकी वजह से अब इसका इक्विवेलेंट क्या बनेगा, जैसे आपने इसका इक्विवेलेंट यहाँ पे बनाया वैसे ही इसका इक्विवेलेंट हम यहाँ पे बनाते हैं। तो इसका इक्विवेलेंट आपका क्या रहेगा, यहाँ पे आपकी कोयल है, इसका इंडक्टेंस है आपका L1, और एक आपका लगाएँगे क्या, डिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स, और इस वोल्टेज सोर्स की पोलैरिटी आपकी कैसे होगी, प्लस और माइनस के साइन के साथ में। ये प्लस और माइनस है आपका, तो इसके अंदर भी आपका क्या आ जाएगा, यहाँ पे प्लस है इस तरफ में, और इस तरफ में क्या है, माइनस है आपका, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा इसका इक्विवेलेंट, और इसका वैल्यू क्या रहेगी? एम। एम तो आपका म्यूचुअल इंडक्टेंस है दोनों के बीच में, और ये जो आपका प्लस और माइनस का सिंबल आया ये इस करंट I2 की वजह से आया, तो इसको हम लिखेंगे D I two divided by D T, ठीक है। एक बार फिर से इसको हम देखते हैं। तो देखो सबसे पहले आपने क्या किया, पहली कॉइल को कंसीडर किया और इसके अंदर आपने करंट देखा, भाई करंट आपका क्या फ्लो कर रहा है। तो करंट आपका यहाँ से एंटर कर रहा है I one, इस करंट को आपने मान लिया जो पहली कॉइल के अंदर है, इस करंट को आपने माना I one, इसका इंडक्टेंस है L1। अब आपने देखा जहाँ से करंट आपका एंटर करता है वहाँ पे, वहाँ पे पॉजिटिव होता है और जहाँ से लीव करता है वहाँ पे आपका क्या आता है, नेगेटिव का सिंबल आता है। तो यहाँ पॉजिटिव ले लिया और यहाँ पे आपने क्या ले लिया है, नेगेटिव आपका, ठीक है। तो इस डॉट के ऊपर क्योंकि पॉजिटिव है तो इस जो अगली डॉट आपकी आएगी उसके ऊपर भी आपका क्या आएगा, उसकी वजह से पॉजिटिव आ जाएगा, ठीक है। ये आपने पहले की वजह से देखा, तो इस डॉट के ऊपर आपका पॉजिटिव और यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, नेगेटिव, और यहाँ से इसको हम एज it is ले लेंगे। तो यहाँ पे आपका क्या हुआ, देखो यहाँ पे जब आपने I1 को कंसीडर किया तब I2 को कंसीडर नहीं किया, I2 को आपने अलग से कंसीडर किया, यानी कि आपका क्या हुआ, दोनों करंट को अलग-अलग कंसीडर करना है, दोनों कॉइल्स को अलग-अलग कंसीडर करना है और फिर उसकी वजह से आपको इफेक्ट देखना है। तो यहाँ पे जब आपने I1 को देखा तो यहाँ पे आपने इसका करंट नहीं देखा, यहाँ पे सिर्फ आपने I1 की वजह से इफेक्ट देखा। तो I1 की वजह से जो इफेक्ट आएगा उसको आपने यहाँ पे बना दिया, और फिर आपने I2 की वजह से जो आपका इफेक्ट आया, क्योंकि I2 के ऊपर आपके डॉट के ऊपर फिर से पॉजिटिव है तो इस डॉट के ऊपर भी आपका पॉजिटिव चला गया, और यहाँ पे नेगेटिव है तो यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव जो सिंबल आपका आया था ये I2 की वजह से है, तो ये आपका आ जाएगा किसकी वजह से, आपका कॉइल सेकंड की वजह से। अब नेट इक्विवेलेंट आपका क्या आएगा, तो यहाँ पे अब हम बनाएँगे इसका net equivalent, net equivalent, net equivalent, ठीक है। तो नेट इक्विवेलेंट के अंदर आपका क्या आएगा, देखो आपने क्या किया भाई, पहली कॉइल को अब आपने बनाया, जब हम इसको ड्रॉ करेंगे, जब आपका इक्विवेलेंट ड्रा करेंगे तो डॉट हटा देंगे आपका वहाँ से, तो यहाँ से आपका आ जाएगा इस तरीके से, देखो ये प्लस और माइनस, ये L1 है आपका M, और यहाँ पे आपका क्या था D I two by D T, ठीक है। इसके ऊपर I2 की वजह से ये इफेक्ट आपका आ रहा है, और फिर उसके बाद में आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे आपका आ जाएगा this is L2, और यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, इसको हम कैसे लिखेंगे, इसका जो सिंबल था प्लस और माइनस के साथ में आपने लिखा हुआ था M D I one divided by D T, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा। अब देखो यहाँ से, क्योंकि हमें पता है भाई I one equal to I two, this is equal to I है, तो इसका जो नेट इक्विवेलेंट आ जाएगा, देखो what is the voltage, यहाँ से अगर हम इसकी वोल्टेज को देखें, what is net voltage, यहाँ से आपकी वोल्टेज देखते हैं, V it is equal to क्या आ जाएगा, यहाँ से करंट आपका जा रहा है I, it is one, it is equal to I two, this is equal to I one. तो यहाँ से हम लिखेंगे L one D I by D T plus, क्योंकि I two this is equal to M D I by D T इसको लिख सकते हैं, और इसको भी हम क्या कर सकते हैं, M D I by D T, ठीक है। तो यहाँ से नेक्स्ट आपका क्या है, यहाँ से आपका आ जाएगा भाई, देखो जहाँ से करंट एंटर करेगा वहाँ पे पॉजिटिव और यहाँ पे आपका क्या नेगेटिव, जहाँ से करंट एंटर करेगा वहाँ पॉजिटिव और यहाँ पे आपका क्या नेगेटिव। तो L one D I by D T plus M D I by D T यहाँ पे आ जाएगा आपका, प्लस नेक्स्ट आपका क्या है, L2 है आपका inductance, L two D I by D T, और फिर लास्ट में आपका क्या है, M D I by D T, ठीक है। तो यहाँ से इसको हम कैसे करेंगे, this is equal to L one plus L two plus two M, और आखिरी में आपका क्या है, इन टू सारे के साथ में आपका है D I by D T. और क्योंकि वोल्टेज आपका क्या होता है, voltage it is equal to L equivalent D I by D T, तो यहाँ से आपका एल इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा, जब दोनों को कंपेयर करेंगे तो L equivalent it is equal to L one plus L two और साथ में आपका क्या रहेगा टू एम, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा एल इक्विवेलेंट। तो ये तो था आपका पहले केस का प्रूफ, ठीक है। आपको हमेशा ऐसे ही करना है। डॉट का मतलब आपका होता है क्या, सेम पोलैरिटी, तो उसके हिसाब से आपने बताया यहाँ पे L one plus L two plus आपका क्या रहेगा साथ में टू एम आपका आ जाएगा। तो ये था आपका फर्स्ट केस के रिगार्डिंग। अब हम बढ़ते हैं आपका दूसरा केस लेते हैं, यानी कि इसके डॉट्स को हम क्या करते हैं अब आपका चेंज करते हैं। अगर आपका केस होता है ये वाला, यानी कि इस तरीके से कि यहाँ पे आपका डॉट कहाँ पे है, एक तरफ आपका एंट्री पे डॉट है और एक बार आपका एग्जिट पे डॉट है, यानी कि डॉट आपके इस तरीके से गिवन है, एक डॉट यहाँ पे है और एक डॉट आपका यहाँ पे है, ठीक है। इस तरीके से आपके दो डॉट गिवन है। तो अब फिर से हम वही करेंगे जो आपने लास्ट केस के अंदर किया है, यानी कि इसको मानेंगे कॉइल फर्स्ट और इसको मानेंगे कॉइल सेकंड। इसका इंडक्टेंस L1 है, इसका इंडक्टेंस L2 है, ठीक है। तो इसको हम कैसे करेंगे अब वो देखिए, यहां से फिर से वही consider first coil only, consider first coil only, सिर्फ हम कौन सी कॉइल को कंसीडर करेंगे, पहली कॉइल को आपका कंसीडर करेंगे। तो फर्स्ट कॉइल को जब आपका कंसीडर करेंगे तो यहाँ पे आपका क्या आएगा, देखो फर्स्ट कॉइल के केस में आपका क्या है, फर्स्ट कॉइल के अंदर आपका इस तरीके से है, ये आपकी पहली कॉइल है। यहाँ पे आपका करंट को इस बार हम एज्यूम कर लेंगे कौन सा करंट है आपका I1 है, इसका इंडक्टेंस गिवन है L1, ठीक है। और डॉट आपका कहाँ पे गिवन है, डॉट आपका गिवन है इस तरफ में, डॉट आपका कहाँ पे गिवन है, इस तरफ में डॉट आपका गिवन है। तो यहाँ पे आपका कैसे आएगा, देखो जहां से करंट आपका एंटर करेगा वहां पे पॉजिटिव और जहां से लीव करेगा वहां पे आपका क्या आएगा, नेगेटिव। तो हमने यहाँ पे साफ, हमें यहाँ पे साफ साफ नजर आ रहा है कि इस डॉट के ऊपर आपका क्या है, इस डॉट के ऊपर आपका नेगेटिव सिंबल है। तो इसकी वजह से अब दूसरी कॉइल के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ेगा वो हम देखते हैं। तो यहां से अब हम देखते हैं सेकंड कॉइल। तो सेकंड कॉइल के अंदर आपका डॉट कहां पे है, सेकंड कॉइल के अंदर डॉट आपका यहां पे है, इस पॉइंट के ऊपर। तो इस पॉइंट के ऊपर अगर आपका डॉट होगा तो क्योंकि इस डॉट के ऊपर आपका नेगेटिव है तो इस डॉट के ऊपर भी आपका क्या रहेगा, नेगेटिव, क्योंकि डॉट का मतलब क्या होता है, सेम पोलैरिटी। तो इस डॉट के ऊपर अगर आपका नेगेटिव है तो इस डॉट के ऊपर भी क्या रहेगा, नेगेटिव। ये मत समझिए कि डॉट के ऊपर आपका जो पहले वाले में पॉजिटिव था इस बार भी पॉजिटिव होना चाहिए। वहां पे डॉट पे पॉजिटिव इसलिए था क्योंकि डॉट आपका एंट्री के ऊपर दिया हुआ था और इस बार आपका डॉट कहां पे है, एग्जिट के ऊपर है। तो यहां पे आपका डॉट के ऊपर नेगेटिव है तो इस डॉट के ऊपर भी आपका क्या आएगा, नेगेटिव का सिंबल आएगा और यहां पे आपका क्या आ जाएगा, पॉजिटिव का सिंबल आपका आ जाएगा, ठीक है। तो अब इसकी वजह से आपका क्या इफेक्ट पड़ेगा, देखो यही पोलैरिटी आपको इसमें रखनी है, यानी कि आपको क्या करना है, इसका इक्विवेलेंट बनाना है, इसी कॉइल का इक्विवेलेंट बनाना है, सेकंड कॉइल का, इसका इंडक्टेंस L2 है। तो डॉट को हटाने के बाद में हम क्या लगाते हैं, डिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स, ठीक है, डिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स। और इस डिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स की पोलैरिटी क्या रहती है, वही रहती है जो यहाँ पे है, यानी कि पहले आपका नेगेटिव है और बाद में आपका पॉजिटिव है, तो यहाँ पे पहले नेगेटिव और बाद में आपका क्या आएगा, पॉजिटिव, ठीक है। जो पहले होता है वो पहले आता है और जो बाद में होता है वो बाद में आता है। और यहाँ पे क्योंकि इन दोनों के बीच में म्यूचुअल इंडक्टेंस आपका एम गिवन है, तो यहाँ पे भी हम क्या लिखेंगे, इसमें एम ही लिखेंगे। और फिर उसके बाद में आपका, क्योंकि इसके अंदर आपका करंट I one है, तो I one की वजह से इफेक्ट देखने को मिल रहा है, तो इसको हम लिखेंगे D I one divided by D T, क्योंकि इफेक्ट किसकी वजह से आया, I one की वजह से आई टू सेकंड कॉइल पे देखने को मिला है। करंट जो आपकी, देखो जब करंट यहां से आपका एंटर करेगा तो इसकी वजह से कुछ फ्लक्स इसके साथ में लिंक करेगी, तो उस फ्लक्स का क्या बिहेवियर होगा वो ये करंट तय करता है। तो इसीलिए हम यहां पे क्या लिखते हैं, M D I one by D T, यानी कि इसके अंदर जो वोल्टेज इंड्यूस्ड होगी उस फ्लक्स की वजह से उसकी पोलैरिटी क्या होगी वो यहां से पता चलती है। तो यहां से हम क्या पता लगा रहे हैं, आपकी पोलैरिटी, और किसकी पोलैरिटी, जो सेकंड कॉइल के अंदर पहली कॉइल की वजह से इंड्यूस्ड ईएमएफ आई उसकी पोलैरिटी, तो ये उसकी पोलैरिटी आपकी आ जाएगी। तो ये तो था आपका इसके केस में, फर्स्ट कॉइल के केस में। अब हम इसमें आते हैं आपका सेकंड कॉइल के केस में। तो कंसीडर करते हैं भाई आपका सिर्फ कौन सी, consider, consider second coil only, सिर्फ आपका कौन सी कॉइल को कंसीडर करें, सेकंड कॉइल को ही अगर हम कंसीडर करें तो यहां से आपका क्या आएगा, देखो इसके केस में पहली कॉइल आपकी बनाते हैं भाई पहले तो, ठीक है, ये आपकी फर्स्ट कॉइल है, लेकिन फर्स्ट कॉइल के अंदर हम कुछ नहीं देखेंगे क्योंकि हमें कौन सी कॉइल कंसीडर करनी है, सेकंड वाली कॉइल कंसीडर करनी है। तो यहाँ पे आपका बनाते हैं भाई कौन सी कॉइल आपकी, सेकंड कॉइल, ये है आपकी सेकंड कॉइल। और सेकंड कॉइल का आपका डॉट भी बनाएंगे और करंट भी बनाएंगे, लेकिन पहली कॉइल का करंट नहीं लेंगे, सिर्फ क्या देखेंगे आपका डॉट। तो यहां से आपका देखो डॉट कहां पे गिवन है, डॉट आपका यहां पे गिवन है, यानी कि डॉट आपका यहां पे है। तो इसका करंट मान लीजिए कौन सा है, आई टू है। तो इस बार डॉट से आपका करंट एंटर कर रहा है, तो जहां से करंट एंटर करेगा वहां पे पॉजिटिव, करंट जहां से एंटर करेगा वहां पे पॉजिटिव, यानी कि जो आपका पॉजिटिव और नेगेटिव का जो सिंबल है वो तो करंट की एंट्री और एग्जिट के हिसाब से लेते हैं, लेकिन फिर उसके बाद में हम देख रहे हैं डॉट आपका कहां पे है, तो उस डॉट के हिसाब से पहले वाले डॉट पे जाते हैं, ये आपका प्रोसेस होता है। तो यहां से आपने क्या किया, यहां से करंट देखा, करंट के अंदर आपका डॉट के ऊपर क्या आ गया, पॉजिटिव, क्योंकि करंट जहां से एंटर करेगा वहां पे पॉजिटिव और यहां पे आपका क्या आएगा, जहां से लीव करेगा वहां पे नेगेटिव। अब आपने देखा कि डॉट के ऊपर तो भाई आपका कौन सा आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है, डॉट के ऊपर कौन सा आ रहा है आपका, पॉजिटिव। तो पहले वाले डॉट के ऊपर भी आपका क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा, और पहले वाला डॉट कहां पे है, यहां पे है। तो इस पॉइंट के ऊपर अगर आपका पॉजिटिव है तो इसका मतलब यहां पे क्या है, नेगेटिव। और इसके हिसाब से, यानी कि इसके हिसाब से आपकी क्या होगी, पोलैरिटी तय होगी। तो अब इसका जो इक्विवेलेंट बनेगा वो आपका किस तरीके से बनेगा भाई, देखो यहां से आपका ये क्या है, this is L one, और यहां पे इसकी क्या हो जाएगी, पोलैरिटी, ठीक है। और इसकी पोलैरिटी क्या आएगी, माइनस और प्लस, क्योंकि पहले माइनस आ रहा है और फिर बाद में आपका क्या आ रहा है, प्लस आ रहा है, ठीक है। तो यहां से हम इसको लिखेंगे M D I divided by D T, और ये कौन सा है, सेकंड की वजह से है, तो ये D, D I two by D T. अब इसके बाद में, अब आपने इसका वो बना लिया है, आपका दोनों का इक्विवेलेंट बना लिया। So net electrical equivalent, net equivalent, इक्विवेलेंट। नेट इक्विवेलेंट आपका क्या आएगा, नेट इक्विवेलेंट आपका आ जाएगा पहली कॉइल के केस में यहाँ पे आपका L1 है और यहाँ पे आपका क्या है, ये आपका एक डिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स। सिमिलरली यहाँ पे आपका सेकंड केस है, इसका इंडक्टेंस L2 है और आपका एक डिपेंडेंट सोर्स यहाँ पे भी कनेक्ट है। और क्योंकि आपका करंट क्या है वही सेम है पूरे इसके थ्रू, तो यहाँ से भी आपका करंट क्या रहेगा सेम। अब यहाँ से this is minus and this is plus पहले वाले के अकॉर्डिंग, और यहाँ पे आपने क्या लिखा एम डी आई टू, और क्योंकि I one equal to I two it it is equal to I है, तो आई टू की जगह मैं क्या रख सकता हूँ, आई रख सकता हूँ डिवाइडेड बाई डी टी, और यहाँ पे भी माइनस और यहाँ पे प्लस और M D I by D T, ठीक है, इस तरीके से हम इसको रख सकते हैं। और यहाँ से अगर हम इसको देखें तो यहाँ से आपका टोटल जो वोल्टेज आपकी इस बार आएगी ये आपकी क्या आ जाएगी, V it is equal to L one D I by D T पहले वाले केस में, फिर आपका क्या है plus M D I by D T दूसरे वाले इसके केस में, फिर उसके बाद में अगला plus L two D I by D T, और लास्ट में आपका क्या है प्लस, ओ सॉरी हर यहाँ पे माइनस है आपका, प्लस नहीं है, यहाँ पे आपका क्या है माइनस, और यहाँ पे भी आपका क्या है माइनस, ठीक है, यहाँ पे माइनस, यहाँ पे मन माइनस है आपका और यहाँ पे माइनस है, क्योंकि यहाँ से करंट एंटर करेगा वहाँ पे पॉजिटिव, इस तरीके से। तो यहाँ पे नेगेटिव आ रहा है, यहाँ पे पॉजिटिव आ रहा है तो यहाँ पॉजिटिव, और यहाँ पे नेगेटिव आ रहा है तो यहाँ पे negative, M D I by D T, तो ये आपका आ जाएगा। अब यहाँ से this is equal to आपका क्या होगा L one plus L two minus का two M D I by D T, और एल इक्विवेलेंट आपका कितना हो जाएगा, ये आपका क्या हो जाएगा एल इक्विवेलेंट। तो इसको हम लिखेंगे L equivalent this is equal to L one plus L two minus का टू एम, ठीक है, तो ये आपका आ जाएगा इसके केस में, ठीक है। अब ऐसे ही आप इसके बाकी के दोनों केस खुद से ट्राई कर सकते हो। दोनों केस का मतलब आपका क्या हुआ, एक केस के अंदर आप इसमें ले सकते हो, वही देखो एक केस के अंदर आपका, यहाँ से मैं आपको मोटा मोटा बता ही देता हूँ, फिर आप इसको खुद से भी करके देख सकते हो। तो यहाँ से अगर आपने डॉट लिया कहाँ पे, इस बार आपने डॉट ले लिया भाई इन दोनों पॉइंट्स पे, एक इस पॉइंट पे ले लिया और एक आपने इस पॉइंट पे ले लिया है, ठीक है। अगर आपने इस दोनों पॉइंट पे आपका डॉट लिया है तब, तो तब आपका क्या आएगा, देखो जब हम सिर्फ आपकी पहली कॉइल कंसीडर करेंगे तो पहली कॉइल के केस में आपका क्या आएगा, यहाँ पे जहाँ से करंट एंटर करेगा यहाँ पे पॉजिटिव और यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा नेगेटिव। और क्योंकि पहले आपके जब हम पहली कॉइल को कंसीडर करेंगे तो डॉट के ऊपर आपका नेगेटिव आया है, तो इस डॉट के ऊपर भी आपका क्या आएगा नेगेटिव आएगा और यहाँ पे आपका क्या आएगा पॉजिटिव। तो इसका मतलब पहले वाले की इस कॉइल की जो पोलैरिटी आएगी वो आपकी क्या आ जाएगी प्लस और माइनस के साथ में। ये आपका किसकी वजह से आया, M D I one by D T, इसकी वजह से यहाँ पे प्लस और माइनस आ जाएगा। अब ऐसे ही जब हम सेकंड कॉइल को कंसीडर करेंगे तो सेकंड कॉइल के केस में क्या है, आपका करंट यहाँ से एंटर कर रहा है तो जहाँ से एंटर ले रहा है वहाँ पे पॉजिटिव और जहाँ से एग्जिट ले रहा है वहाँ पे नेगेटिव। और क्योंकि डॉट के ऊपर यहाँ पे इस बार नेगेटिव आया है तो इस डॉट पे भी नेगेटिव रहेगा और यहाँ पे पॉजिटिव, तब इसका इक्विवेलेंट जो बनेगा वो आपका क्या बनेगा, यहाँ पे आपका इस तरीके से, और यहाँ पे क्योंकि प्लस और माइनस का सिंबल आया है और इसको हम यहाँ पे पुट करते हैं ऐसे, तो क्योंकि प्लस और माइनस, प्लस और माइनस इस बार आया है और L one plus L two, और क्योंकि यहाँ पे प्लस है और यहाँ पे प्लस है तो आपका हो जाएगा प्लस का टू एम। तो मैंने आपको बताया था कि अगर आपका करंट दोनों डॉट से एंटर करता है तब आपका प्लस टू एम, या फिर दोनों डॉट से एग्जिट करता है। तो इस केस में आपका क्या कर रहा है, दोनों डॉट से आपका एग्जिट कर रहा है, इस वजह से आपका क्या आ जाएगा L one plus L two plus two M. और अगर आपका, एक और केस आपका बन सकता है जो आप सोल्व करना चाहो, यानी कि ये वाला आपका देखो, अगर आपका इस तरीके से गिवन है कि इस बार आपका एक डॉट यहाँ पे है और एक डॉट आपका यहाँ पे है, ठीक है, तो इस डॉट इसके ऊपर आपका क्या आएगा, इस बार आपका क्या हो रहा है, इस बार एक डॉट से तो आपका करंट एंटर कर रहा है और एक डॉट से आपका करंट एग्जिट कर रहा है, तो सेम आपका वही केस हो जाएगा ये वाला, यानी कि अगर मैं इस कॉइल को पहले बना दूं, इस कॉइल को बाद में बना दूं, तो यही वाला केस आपका आ जाएगा। तो सेम आपका यही प्रोसीजर है, यही आपका एल इक्विवेलेंट आपका निकलेगा। तो ये था आपका इन केसेस के बारे में, ठीक है, यानी कि आपका Dot Polarity के series connection के बारे में। अब हम कुछ ट्रांसफॉर्मर के अंदर भी देख लेते हैं, या फिर आपका पैरेलल सर्किट के अंदर आपका देख लेते हैं कि पैरेलल सर्किट के अंदर क्या-क्या चेंज होते हैं आपके।